नमस्कार, शुरुआत करते हैं बड़ी खबर के साथ। और बड़ी खबर है कि सांसद pradeep tamta का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि harish rawat होंगे सीएम का चेहरा। harish rawat के चेहरे के साथ लड़ा जाएगा 2022 का विधानसभा चुनाव। ज्यादातर लोग टीम से खुश हैं, कुछ लोग रहते हैं असंतुष्ट। congress जल्द ही शुरू करेगी चुनाव अभियान। 2022 में harish rawat सीएम पद के उम्मीदवार होंगे, ये बड़ा बयान सामने आया है congress सांसद pradeep tamta की तरफ से। हमारे सहयोगी पवन गौड़ इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पवन, और क्या जानकारी सांसद pradeep tamta के बयान के बारे में?
देखिए अमित, pradeep tamta लगातार harish rawat के नाम को लेकर लगातार वो बैटिंग करते रहे हैं और कहते रहे हैं कि जो केंद्रीय नेतृत्व है congress का, उनको harish rawat के चेहरे के साथ चुनाव में जाना चाहिए। और अब जब harish rawat को कैंपेन कमेटी का हेड बना दिया है तो उनका कहना यह है कि ये congress नेतृत्व की तरफ से साफ इशारा है कि अगर सत्ता में आते हैं तो सबसे बड़े नेता congress की तरफ से harish rawat हैं, उन्हीं के चेहरे के साथ चुनाव लड़ा जाएगा। और अगर सत्ता में अगर congress आती है तो जाहिर तौर पर उनको आगे मुख्यमंत्री पद के लिए आगे बढ़ाया जाएगा, क्योंकि harish rawat एकमात्र ऐसे चेहरा हैं जो पार्टी की शुरुआत से, उत्तराखंड की शुरुआत से और आज तक।
भी जाते, लेकिन कुल मिलाकर के congress जनों ने इसका स्वागत किया है।
बहुत शुक्रिया आपका हमारे
सर, इसमें जो अहम जो घोषणा है वो कैंपेन कमेटी के हेड की है, harish rawat जी को उसका अध्यक्ष बनाया है। तो क्या माना जाए कि अब चुनाव उनके चेहरे पर होगा, क्योंकि आप हमेशा से ये मांग करते रहे हैं कि harish rawat जी के चेहरे के साथ चुनाव लड़ा जाना चाहिए।
देखिए, स्वाभाविक रूप से जो कैंपेन कमेटी का प्रेसिडेंट है, जब राष्ट्रीय नेतृत्व ने कहा कि हम चुनाव में जा रहे हैं, 3 महीने बाद, 3-4 महीने बाद हमको चुनाव में जाना है और चुनाव अभियान का चेहरा जो होगा तो माना जाएगा कि वही आने वाले समय में बड़ी जिम्मेदारी संभालने वाला है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इसी आधार पर ही उनको कैंपेन कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया। और उस मुकाबले में उस पूरे उसमें इस समय अगर सवाल congress का नहीं, सवाल भारतीय जनता पार्टी का भी नहीं, अगर पूरे राजनीतिक फलक में आप उत्तराखंड में देंगे, उनके कद का लीडर इस समय ना congress में है ना बीजेपी में है। तो उसी अनुभव के आधार पर हमारी राष्ट्रीय नेतृत्व ने फैसला लिया है। और कल को जब जिम्मेदारी की बात आएगी, क्योंकि जनता के सामने हम जिस चेहरे को आज परोस रहे हैं तो उसी के आधार पर तो हम कह रहे हैं कि ये आने वाले भविष्य का लीडर होगा।
तो क्या सर ये भी माना जाए कि अगर सरकार बनाने की स्थिति में आती है तो harish rawat मुख्यमंत्री पद का दावेदार होंगे congress की तरफ से?
तो मेरे ख्याल से जो कैंपेन कमेटी का जो मैसेज है वो इसी ओर रिफ्लेक्ट करता है। कभी कभी चीज़ें, कुछ चीज़ें राजनीति में और आप मीडिया के लोग तो बिटवीन the lines कि दीवारों की चीज़ों को इशारों में पढ़नी चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि ये साफ इशारा है congress राष्ट्रीय नेतृत्व का कि आने वाले फ्यूचर की लीडरशिप के हाथों में होगी।
सर, क्योंकि चुनाव में 6 महीने का वक्त बचा है, कैंपेन कमेटी बना दी गई, harish rawat जी अध्यक्ष हैं, आप उपाध्यक्ष हैं, तो किस तरह से आप congress के कैंपेन को आप आगे बढ़ाएंगे?
देखिए, अभी तो घोषणा हुई है, हमारी प्रदेश अध्यक्ष मेरे ख्याल से 2-3 दिनों में पदभार ग्रहण करने जा रहे हैं। जैसे ही वो अपना प्रभार ग्रहण कर लेंगे तो प्रदेश अध्यक्ष, प्रदेश कमेटी के अध्यक्ष हमारे प्रभारी देवेंद्र यादव जी, अन्य जो विभिन्न हमारे संगठन बने हैं, कोर कमेटी भी एक बनी है, कोऑर्डिनेशन कमेटी भी बनी है, प्रबंधन समिति, इन सब की बैठकों के माध्यम से रोड मैप तैयार कर लिया जाएगा। वैसे भी कुछ दिन पहले जब इंदिरा जी थी, दिल्ली में ही बैठक हुई थी, उसमें एक एजेंडा बना दिया गया था कि हम पहले चरण में 3 परिवर्तन यात्रा निकालेंगे। फर्स्ट चरण की खटीमा से मसूरी तक की, 2 चरणों में, एक गढ़वाल में कुमाऊं में होनी थी, लेकिन दुर्भाग्य से वो पूरा नहीं हो पाया। तो कुल मिलाकर के यह है कि 5 साल की जो बदहाली भारतीय जनता पार्टी ने राज्य की जनता से छल किया, जबकि राज्य की जनता ने भरपूर उनको विश्वास जताया था, उसका राज्य की जनता उसका बदला लेना चाहती है। और congress पार्टी का अनुभव है, congress पार्टी पर लोगों ने विश्वास व्यक्त किया है, इसलिए मैं समझता हूँ कि कोई दिक्कत नहीं आएगी और इन 5-6 महीनों में congress की कैंपेन आगे बढ़ी और जनता।
और हमारे सहयोगी अनुपम इस वक्त, वरिष्ठ सहयोगी अनुपम हमारे साथ जुड़ चुके हैं। ये बड़ी बात सामने आ गई है, हरीश रावत सीएम पद का चेहरा होंगे, चूंकि वो प्रचार कमेटी का चेहरा है, लिहाजा उन्हीं के चेहरे पर चुनाव लड़ा जाएगा और वही सीएम पद के प्रत्याशी होंगे। बड़ा बयान आ गया ये pradeep tamta का। अनुपम जी।
देखिए अमित, वैसे तो डिफैक्टो यही माना जाता है कि किसी भी पार्टी में, चाहे वो congress बीजेपी की जैसे मैं बड़ी पार्टियों की बात करूं, अगर ये अपना कोई एक चुनाव अभियान समिति का जिसको चेहरा बनाती है वही मुख्यमंत्री का एक तरीके से चेहरा होता है, और अगर चुनाव के बाद वो पार्टी आ जाती है, ये एक तरीके का अघोषित नियम है पार्टियों के बीच में। उत्तराखंड के केस में ऐसा हुआ है कि हरीश रावत को कमान सौंपी गई है, लेकिन क्या उनके चेहरे पे चुनाव उनको नेता क्या मानते हैं कि वो CM face है नहीं है, इसको लेकर कॉन्ट्राडिक्शन है। आप देखिए जो प्रदेश प्रभारी हैं देवेंद्र यादव, उनका कहना है कि नहीं सामूहिक नेतृत्व होगा। जो अभी अब नेता विपक्ष बने अभी तक जो पीसीसी अध्यक्ष थे, उनका कहना है प्रीतम सिंह कि नहीं हरीश रावत का चेहरा नहीं संयुक्त चेहरा होगा। कल रंजीत रावत जो कार्यकारी अध्यक्ष बने उनका भी वही कहना था, रंजीत रावत। और अब जो है pradeep tamta, क्योंकि हरीश रावत समर्थक माने जाते हैं, इनका कहना है कि नहीं हरीश रावत के उसमें होगा। तो एक तरीके से कॉन्ट्राडिक्शन आपको दिखेगा congress के अलग अलग नेताओं के बीच में, जो अभी जिनको कमान सौंपी गई है वो सबके बयान कॉन्ट्राडिक्टरी हैं। लेकिन जैसे मैंने कहा कि अघोषित तौर पर यही एक नियम होता है पार्टियों के बीच में कि जो चुनाव अभियान समिति का नेता है वही मुख्यमंत्री पद का दावेदार भी होता है अगर पार्टी सत्ता में आ गई तो। लेकिन इसका फर्क मुझे लगता है कहीं ना कहीं congress को उठाना पड़ सकता है अगर सारे नेता एक लाइन में या एक सिंक होकर नहीं बोलेंगे तो अमित आने वाले दिनों में।
यही मेरा अगला सवाल भी था कि अभी जो ये बदलाव किया गया पार्टी के भीतर, उसको लेकर पहले ही असंतोष की खबरें सामने आ रही थी। अब pradeep tamta का ये बयान क्या उस असंतोष को और बढ़ाएगा क्या?
मुझे लगता है बढ़ाएगा। देखिए, अगर आप इसका कंपोजिशन देखेंगे, जो परसों अभी परिवर्तन हुआ है congress में, उसमें चुनाव अभियान समिति में हरीश रावत अध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष pradeep tamta हैं और उसके कन्वीनर दिनेश अग्रवाल हैं। टमटा और अग्रवाल हरीश रावत समर्थक माने जाते हैं। जो 4 कार्यकारी अध्यक्ष बनाए गए हैं एक अध्यक्ष के अलावा, उनमें भी 4 कार्यकारी अध्यक्षों में कम से कम 2 कार्यकारी अध्यक्ष ऐसे हैं जो कि हरीश रावत समर्थक माने जाते हैं। तो डिफरेंस इसमें हमेशा मुझे लगता है कि दिखते रहेगा आने वाले दिनों में भी, क्योंकि लड़ाई सारी कुल मिला के ये है कि भाई वो जो सत्ता का बड़ा टुकड़ा अगर हाथ में आया तो उसको वो किसके खाते में जाए, तो इसी बात की लड़ाई है। लेकिन ये बात भी सही है अमित कि उत्तराखंड congress में इस वक्त जो निर्विवाद रूप से सबसे बड़े नेता बचे हैं वो हरीश रावत ही बचे हैं।
सही बात है।
2014 से 2016 के बीच में बहुत बड़े नेता जो हैं, जिसमें सतपाल महाराज थे, हरक सिंह रावत थे, विजय बहुगुणा, ऐसे कई नेता जो हैं बीजेपी की तरफ चले गए। congress में अब नेताओं का बहुत टोटा है, सीनियर लीडर्स का, तो इसमें हरीश रावत एक बचते हैं, तो इसीलिए शायद पार्टी ने उनको चुनकर एक इलेक्शन कैंपेन का एक जिम्मा भी सौंपा है। लेकिन अब डिपेंड इस पे करता है कि सारे नेता किस तरीके के साथ चलते हैं।
बहुत शुक्रिया अनुपम जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम समीकरण समझाने के लिए। अनुपम त्रिवेदी, एडिटर उत्तराखंड, वो समझा रहे हैं कि congress से किस तरीके की खबरें सामने आ रही हैं और इसको लेकर आने वाले दिनों में congress पार्टी को क्या फायदा हो सकता है या किस प्रकार का असंतोष पार्टी के भीतर देखने को मिल सकता है। और congress में बड़े बदलाव पर उत्तराखंड के congress प्रभारी देवेंद्र यादव ने कहा है कि सभी लोग मिलकर काम करेंगे। हरीश रावत को सीएम के चेहरे के तौर पर पेश करने के सवाल पर उन्होंने कहा कि हरीश रावत अनुभवी नेता हैं और इस बारे में आला कमान का फैसला सबको मान्य होगा। वहीं नवप्रभात की नाराजगी पर देवेंद्र यादव ने कहा कि उन्होंने नवप्रभात से सहयोग के लिए आग्रह किया है।
नहीं, देखिए, मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि माननीय हरीश रावत जी निश्चित ही एक बहुत मजबूत हमारे एक्सपीरियंस्ड एक ऐसे congress के लीडर हैं जिनका सानिध्य और जिनका मार्गदर्शन हमें इस दौरान मिला है और आगे भी इसी मजबूती के साथ मिलेगा। हम हमेशा से ये बिलीव करते हैं कि एक कलेक्टिव लीडरशिप के अंदर हमारा चुनाव हो और जब चुनकर लोग आएंगे तो वो अपने आप फैसला करें जिसकी मोहर माननीय congress प्रेसिडेंट हमेशा लगाती हैं और जो फैसला होता है फिर वो सबको मान्य होता है। नहीं, नवप्रभात जी हमारे सीनियर कलीग हैं, कांग्रेसमैन हैं और congress आइडियोलॉजी को बिलीव करने वाले एक ऐसे साथी हैं जो हमेशा congress के भले के लिए काम करते रहे। एक बहुत ही समझदार व्यक्ति होने के साथ साथ उन्होंने अपनी कैपेसिटी को दिखाया और बताया भी है। मेरी अभी कल तक कोई बात नहीं हुई थी, आज सवेरे मेरी बात ज़रूर उनसे मैंने चर्चा की है और उनको ज़रूर ये लगता है कि अगर हम क्योंकि वो लगातार 3 बार से उस कमेटी के चेयरमैन रहे हैं, लेकिन उनके एक्सपीरियंस को देखते हुए हमने उनसे ये आग्रह किया कि आप अगर इसमें हमारा सहयोग करेंगे तो निश्चित ही पार्टी को आने वाले समय में इसका बेनिफिट मिलेगा।
इधर congress के नए प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल के देहरादून आने से पहले स्वागत की तैयारियां चल रही हैं। congress ऑफिस से लेकर रोड साइड पर पोस्टर लगाए जा रहे हैं। करीब 4.5 साल में हुए इस बदलाव को congress नेता और कार्यकर्ता बड़े बदलाव के तौर पर देख रहे हैं। congress के प्रदेश प्रवक्ता मथुरा दत्त जोशी का कहना है कि इस प्रोग्राम में सभी जिलों से नेता और कार्यकर्ता देहरादून पहुंचेंगे। प्रीतम सिंह ने congress कार्यकर्ताओं से आग्रह किया है कि जिस तरह उन्होंने अब तक सहयोग किया है, आगे भी वही सहयोग बनाए रखें।
निश्चित रूप से पार्टी की कोशिश रहेगी कि वो अगर जिस दिन उनका कार्यभार ग्रहण होगा और पार्टी उसको एक अच्छा समारोह आयोजित करेगी।
congress के मैं एक एक साथी से आग्रह करना चाहूँगा, उनसे निवेदन करना चाहूँगा कि जिस तरीके से उन्होंने मेरे साथ खड़े होकर के इस राज्य के अंदर congress को मजबूत करने का काम किया, उसी तर्ज पर वो आगे भी congress को मजबूत करने में अपना पूरा सहयोग देने का काम करें।
इधर रुद्रपुर से निकलकर सीएम पुष्कर धामी का काफिला किच्छा विधानसभा पहुंचा। किच्छा पहुंचने पर सीएम धामी का मुस्लिम समुदाय ने जोरदार स्वागत किया। साथ ही पुष्कर धामी को नेक इंसान बताते हुए 2022 में ऊधम सिंह नगर की 9 विधानसभा सीटों को जिताने का दावा तक कर दिया।
आज लोग congress ने मुस्लिम वोटों का शोषण किया, दिया नहीं है, कोई हमें कोई रोजगार नहीं दिया, बेरोजगार फिर रहा है। अब हमारे अल्पसंख्यक को जागरूकता हुई है, ज़्यादा से ज़्यादा हम जिले में 9 सीटें हैं, 9 की 9 ही जिताएंगे।
cm pushkar singh dhami का जो काफिला है रुद्रपुर से चलकर अभी किच्छा आ गया है। किच्छा में देखिए एक तरीके से ये स्वागत कर रहे हैं। ये खासतौर से मुस्लिम समुदाय का जो एक वर्ग जिसे भाजपा के उसमें माना जाता है, वो भी यहाँ पर देखिए आपको देखने को मिल रहा होगा कि ये पुष्कर सिंह धामी के समर्थन में यहाँ पर आए हुए हैं। और ये देखिए इस तरीके से जो एक काफिला है यहाँ से पुष्कर सिंह धामी आज यहाँ से सितारगंज और नानकमत्ता विधानसभा के साथ साथ देर शाम तक khatima पहुंचेंगे, जहां वो लोगों को रोड शो के माध्यम से संपर्क करेंगे। कमलेश भट्ट, News18, Kichha.
आगे बढ़ते और बात करते एक और बड़ी खबर की। सीएम पुष्कर धामी ने ओलंपिक में गए भारतीय खिलाड़ियों को बेहतर प्रदर्शन के लिए शुभकामनाएं दी हैं और साथ ही उन्होंने खिलाड़ियों का हौसला बढ़ाने के लिए रुद्रपुर के पंतनगर विश्वविद्यालय में साइकिल भी चलाई। News18 से खास बातचीत करते हुए उन्होंने ओलंपिक में शामिल पूरी भारतीय टीम को शुभकामनाएं दी हैं।
देखिए, हमारे जितने भी खिलाड़ी यहाँ से हमारे भाग लेने गए हैं, मैं उन सभी को अपनी तरफ से बहुत शुभकामनाएं देता हूँ, बहुत बधाई देता हूँ। छोटे बच्चे, छोटी बच्चियाँ जो हमारे हैं, युवा मोर्चा के सभी कार्यकर्ता जो बड़े उत्साह के साथ इसमें लगे हुए हैं, मेरी सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं।
कल से सावन की शुरुआत हो रही है, लेकिन कोरोना की तीसरी संभावित लहर को देखते हुए प्रदेश सरकार ने कांवड़ यात्रा पर रोक लगा दी है। जिले में कांवड़ियों के प्रवेश को लेकर पुलिस ने पूरी तैयारी कर ली है। शनिवार की शाम से ही जिले के सभी बॉर्डर पर पुलिस बल को तैनात किया गया है और साथ ही हरिद्वार आने वालों के लिए RT-PCR की नेगेटिव रिपोर्ट अनिवार्य कर दी गई है और जबरन प्रवेश करने वालों पर कार्रवाई की बात भी कही गई है।
अभी हमारा बॉर्डर से आज से जो है हमने PSC तैनाती शुरू कर दिया है और बॉर्डर में चेकिंग जो है काफ़ी तरह से जो है मजबूत भी कर लिया गया है। और दूसरा, यदि कोई कावड़िया ऐसा आते हैं बॉर्डर से उनके वापस किया जाएगा। यदि किसी अन्य रूप में आके यहाँ कावड़े का वेश पहने जाएंगे तो फिर उनका क्वारंटाइन का भी प्रावधान है, उनका विधिवत कार्रवाई भी हम करेंगे।
कांवड़ यात्रा रद्द किए जाने के बाद हरिद्वार जिला प्रशासन के लिए हरिद्वार आने वाली भीड़, खास तौर पर कांवड़ियों को रोकना बड़ी चुनौती बना हुआ है। इसके लिए दूसरे जिलों से पीएससी और पुलिस बल को बुलाया गया है। शनिवार शाम से हरिद्वार जिले के सभी बॉर्डर और हरकी पैड़ी समेत आसपास के गंगा घाटों पर पुलिस बल तैनात कर दिया जाएगा। दूसरे जिले और प्रदेशों में रहने वाले शिव भक्तों के लिए गंगा जल उपलब्ध कराने के लिए भी व्यवस्था तैयार कर ली गई है। News18 Pulkit Shukla, Haridwar.
Corona की तीसरी लहर की आशंका के चलते इस बार भी उत्तराखंड सरकार ने कांवड़ यात्रा को स्थगित कर दिया है। वहीं आज से हरिद्वार जिले की सभी सीमाओं को सील किया गया है। इसके लिए पुलिस प्रशासन लगातार बैठक कर सुरक्षा चाक चौबंद करने की तैयारी में भी जुटा हुआ है, लेकिन नारसन बॉर्डर पर अभी तक सुरक्षा के कोई पुख्ता इंतजाम नहीं दिखाई दे रहे हैं। वहीं बाहरी राज्यों से लगातार वाहन बॉर्डर पर पहुंच रहे हैं और नारसन जांच केंद्र पर भी भारी संख्या में भीड़ देखने को मिल रही है। हालांकि उत्तराखंड में वही व्यक्ति प्रवेश कर पाएगा जिसके पास RT-PCR की नेगेटिव रिपोर्ट होगी।
कोरोना की तीसरी लहर की आशंका के चलते हुए इस बार भी उत्तराखंड सरकार ने कांवड़ यात्रा को स्थगित कर दिया है। मैं इस समय खड़ा हूं नारसन बॉर्डर पर, जहां पे आज से हरिद्वार के सभी बॉर्डरों को सील किया जाना था, लेकिन जो नारसन बॉर्डर है यहाँ पे अभी तक सुरक्षा के कोई भी पुख्ता इंतजाम नहीं है और यहाँ पे अभी तक कोई भी ऐसी पुलिस फोर्स अभी तक तैनात नहीं की गई है। वहीं जो बाहरी राज्यों से लगातार वाहन आ रहे हैं, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान के जितने भी वाहन उत्तराखंड में प्रवेश कर रहे हैं, वो जो नारसन बॉर्डर पर जांच केंद्र है वहाँ पे RT-PCR की जांच करने के बाद ही उन्हें उत्तराखंड में प्रवेश दिया जा रहा है। लेकिन फिलहाल जिस तरीके से कल से जो कांवड़ यात्रा शुरू होने वाली है उसको लेकर जो पुलिस प्रशासन के जो सुरक्षा के जो दावे थे वो फिलहाल यहाँ पे अभी दिखाई नहीं दे रहे हैं। जिस तरीके से कल से जो कांवड़ यात्रा शुरू होने वाली है, अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या जो जिस तरीके से जो देहात के जो गुप्त रास्ते हैं और उसके लगातार जो कांवड़िया हरिद्वार जल लेने के लिए जाते हैं उनमें क्या रोक लग पाएगी या नहीं। मनोज जुयाल, News18, Narsan border.
यार रुक रहे छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटेंगे कुछ और खबरों के साथ।
और एक बड़ी खबर उत्तरकाशी से, जहां पर गांव में सिलेंडर फट गया है। न्यू खालसी गांव में सिलेंडर में ब्लास्ट हुआ है। घरेलू सिलेंडर फटने से मकान खाक हो गया है। चिन्याली सॉल्ट ब्लॉक का मामला है। सिलेंडर फटने से हड़कंप मच गया। ये तस्वीरें आप देख पा रहे हैं, सिलेंडर ब्लास्ट के बाद की तस्वीरें हैं। आसमान में हर तरफ धुएं का गुबार देखने को मिल रहा है। वहीं सिलेंडर ब्लास्ट के बाद तफरी का माहौल भी दिखा। राज्य में हुए इसी हफ्ते तबादलों में यूपीसीएल, पिटकुल और निदेशक उरेडा की जिम्मेदारी सरकार ने कुंभ मेला अधिकारी दीपक रावत को सौंपी थी, लेकिन 4 से 5 दिन बीत जाने पर भी दीपक रावत ने इन पदों का चार्ज लिया नहीं है। सूत्रों का कहना है कि आईएएस दीपक रावत के इन पदों पर चार्ज लेने से उन्होंने इनकार कर दिया है। वहीं ऊर्जा मंत्री हरक सिंह रावत ने इस बात पर कोई भी टिप्पणी करने से इनकार कर दिया।
नहीं, वहाँ वैकल्पिक व्यवस्था की बात मेरी माननीय मुख्यमंत्री से हुई है और हम कर रहे हैं। कल मैंने सचिव ऊर्जा से भी बातचीत की है और इस बात को लेकर हम सचेत हैं। फिलहाल हम टेम्परेरी व्यवस्था करेंगे और उसके बाद स्थायी प्रबंधक निदेशक की व्यवस्था करेंगे।
और चलिए इसके साथ इस बुलेटिन में इतना ही। खबरें जारी हैं, आप बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।